Hello friends, welcome to aliscience. आज हम स्टडी करने वाले हैं केंचुए का परिसंचरण तंत्र के बारे में। तो देखिए, जो केंचुआ होता है उसमें बंद परिसंचरण तंत्र पाया जाता है, क्लोज्ड Circulatory System होता है। अब इसका मतलब देखो क्या हुआ, जो परिसंचरण तंत्र होता है ये दो प्रकार का होता है। एक होता है खुला परिसंचरण तंत्र, ठीक है, ओपन Circulatory System, और दूसरा होता है बंद परिसंचरण तंत्र, क्लोज Circulatory System. दोनों में डिफरेंस क्या है कि इसमें जो रक्त बहता है ये रुधिर वाहिनियों के अंदर बहता है और फिर उसके द्वारा अलग-अलग अंगों तक रक्त पहुंचाया जाता है। और जो खुला परिसंचरण तंत्र होता है उसमें देह गुहा के अंदर डायरेक्ट रक्त भरा रहता है और सभी अंग रक्त के अंदर डूबे हुए रहते हैं, ठीक है। आज हम जो स्टडी करने वाले हैं केंचुए के अंदर जो बंद परिसंचरण तंत्र होता है उसके बारे में। तो देखिए, केंचुए के अंदर क्या होता है कि जो परिसंचरण तंत्र होता है, ठीक है, ये रुधिर वाहिनी, रुधिर वाहिनी जिनको हम कह देते हैं ब्लड वेसल्स। दूसरा इसके अंदर होता है रुधिर ग्रंथियां, ब्लड नोड्स कहते हैं या ब्लड ग्लैंड्स, ठीक है। तीसरे इसके अंदर जो पाया जाता है वो है इनका हृदय, लेकिन वास्तविक हृदय नहीं होता इनका, जैसे हमारा हृदय होता है वैसा इनके अंदर नहीं होता। तो इनके द्वारा इनका परिसंचरण तंत्र का निर्माण होता है। अब हम पढ़ लेते हैं कि इनमें रुधिर वाहिनी कौन कौन सी है, ब्लड वेसल्स कौन कौन सी है, इनमें कौन कौन सी रक्त, रक्त की जो नसें पाई जाती है। तो इनमें दो मुख्य रुधिर वाहिनी है। पहला है उसका नाम है पृष्ठ वाहिनी, डोर्सल वेसल्स, और दूसरी है उसका नाम होता है अधर वाहिनी, वेंट्रल वेसल्स, ठीक है। डोर्सल और वेंट्रल, ये जो पृष्ठ भाग है वहाँ पर पाई जाएगी और ये अधर भाग है वहाँ पर पाई जाएगी। जैसे अपने अगर शरीर की हम बात कर रहे हैं तो ये जो भाग आपको दिखाई दे रहा है ये क्या कौन सा भाग हो गया, ये हमारा अधर भाग है। और पीछे की साइड का जो भाग हो गया वो कौन सा हो गया, वो डोर्सल भाग है, हमारा पृष्ठ भाग है, ठीक है। तो ये जो रुधिर वाहिनी है ये पृष्ठ वाहिनी जो होगी कहलाएगी, क्योंकि पृष्ठ भाग में पाई जाएगी, ये अधर भाग में पाई जा रही है, इस वजह से अधर वाहिनी कहलाएगी, ठीक है। जैसे मान लो ये केचुआ है, ये इसका ऊपर का पृष्ठ भाग है और नीचे का इसका अधर भाग है, तो ऊपर की साइड में पृष्ठ वाहिनी है, नीचे की साइड में अधर वाहिनी है। अब हम पृष्ठ वाहिनी के बारे में डिटेल से जानते हैं, डोर्सल वेसल्स के बारे में जानते हैं। ये पेशीय होती है, यानी मांसपेशियों से बनी हुई होती है। अब जो मैंने आपको पेशीय वाले के अंदर बताया था, जहाँ पर भी पेशीय नाम आ गया उसका मतलब है उसमें संकुचन होने की क्षमता है। जैसे अपनी बाइसेप मसल्स है, यहाँ की जो बॉडी की मसल्स है, अगर ये संकुचित होते हाथ ऐसे हो गया तो पेशीय नाम आ गया, इसका मतलब उसमें संकुचन होता है। तो ये संकुचनशील होती है, कॉन्ट्रैक्टाइल होती है, मसल से बनी है, कॉन्ट्रैक्टाइल होती है। और इसमें कपाट पाए जाते हैं, वाल्व पाए जाते हैं। वाल्व क्या करते हैं, रक्त के उल्टे प्रवाह को रोकते हैं, बैक फ्लो जो होता है उसको रोकते हैं। अब इसमें जो रक्त का प्रवाह कैसे होता है, देखो यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है डायग्राम के अंदर कि जो रक्त वाहिनी है, पृष्ठ वाहिनी, इसमें रक्त का प्रवाह हो रहा है कहाँ से, पश्च भाग से, इसका जो पश्च भाग है वहाँ से इसका अग्र भाग की ओर रक्त का प्रवाह हो रहा है। ठीक है, हम बोल देते हैं इसके पोस्टेरियर पार्ट होता है, वहाँ से एंटेरियर पार्ट में इनमें रक्त का प्रवाह होता है, जो ब्लड फ्लो होगा। ठीक है, और रक्त के उल्टे प्रवाह को रोकने का काम कौन करेगी, रक्त के उल्टे प्रवाह को रोकने के लिए इसके अंदर इस तरह कपाट पाए जाते हैं, ऐसे इसके अंदर कपाट पाए जाएंगे जो रक्त के उल्टे प्रवाह को रोक देते हैं। ठीक है, अब एक चीज़ और याद रखना है कि पृष्ठ वाहिनी है, ये थर्ड जो खंड होता है, इनमें थर्ड सेगमेंट है, तीसरा खंड है, वहाँ से शुरू होकर अंतिम भाग तक फैली हुई रहती है। ठीक है, अब जो पृष्ठ रुधिर वाहिनी है उसमें रक्त का प्रवाह हमने पढ़ लिया, कहाँ से कहाँ होता है, पीछे से आगे की ओर होता है, पश्च भाग से अग्र भाग की ओर होता है। नेक्स्ट हम देखते हैं कि जो अधर वाहिनी होती है, ठीक है, ये किस प्रकार की है, तो ये नीचे की ओर यानी इसके अधर भाग में पाई जाएगी, उधर के भाग के अंदर पाई जाएगी। जैसे अपना उधर का भाग है, ये पेट का भाग है, उस साइड में पाई जाएगी, अधर भाग के अंदर। ठीक है, शुरुआत कहाँ से हो रही है, तो ये सेकेंड से शुरुआत होती है और लास्ट तक फैली रहती है। लेकिन सबसे जो बड़ी है ये सब-, सबसे बड़ी है, ठीक है, सबसे बड़ी वाहिनी वो कौन सी होती है इनके अंदर, वो होती है पृष्ठ वाहिनी। और अधर वाहिनी होती है, इसका भी लास्ट तक फैली हुई रहती है, अंतिम खंड तक फैली हुई रहती है। अब ये जो काम करती है केवल वितरण का काम करती है, डिस्ट्रीब्यूशन का काम करती है। अब इसका मतलब देखो क्या हुआ वितरण का, कि जो ऑक्सीजन युक्त रक्त होता है उनको ये शरीर के विभिन्न अंगों तक पहुंचाने का काम करती है। लेकिन अगर हम बात करें पृष्ठीय वाहिनी का, तो ये वितरक का भी काम करती है और संग्रहण का भी काम करती है, दोनों टाइप का काम करती है। जो एक से लेकर थर्टीन तक का जो खंड है वहाँ तक तो ये वितरण का काम कर रही है, यानी आगे का जो भाग है ना, यहाँ पर तो ये रक्त को सबको पहुँचा रही है, अंगों को रक्त पहुँचा रही है, कौन सा ऑक्सीजन युक्त रंग प-, जो रक्त है ये पहुँचा रही है। उसके बाद में जो तेरहवें से आगे का है, फोर्थ से लेकर लास्ट तक का जो भाग होगा, ठीक है, चौदहवें से आगे का, सॉरी चौदहवें से आगे का जो पूरा भाग होगा, उसमें ये क्या काम करेगी, संग्राहक का काम करेगी। संग्राहक का मतलब क्या हो गया कि जो विऑक्सीकृत रक्त है, यानी ऐसा रक्त जिसके अंदर कार्बन डाइऑक्साइड प्रेजेंट है, उनको ये इकट्ठा करेगी और इकट्ठा करके इसमें रुधिर वाहिनी में डालती है। ठीक है, और ये केवल किसका काम करेगी, वितरण का काम करेगी। एक चीज़ और इसमें आपको याद रखना है, इनमें पेशियां नहीं होती, इसमें पेशियां नहीं है, लेकिन इसमें पेशियां थी, पेशियों से बनी। अब पेशियां नहीं है इसका मतलब संकुचन नहीं होगा, तो ये संकुचनशील नहीं है, असंकुचनशील होती है, नॉन कॉन्ट्रेक्टाइल होती है। तीसरा, ये कपाटी होती है, इसमें कपाट पाए जाते हैं, तो इनमें कपाट भी नहीं पाए जाते, नॉन वॉल्वुलर है, कोई वॉल्व नहीं पाए जाते, ठीक है। तो ये तीनों आपको याद रखना है कि इन दोनों में अंतर ये है। एक चीज़ और आपको याद रखना है, देखो यहाँ तीर का चिन्ह आपको दिखाई दे रहा है, एरो का चिन्ह, इससे आप क्या आइडिया लगाएंगे कि इसमें जो रक्त का प्रवाह हो रहा है वो अग्र भाग से पश्च भाग की ओर होता है, ठीक है, यानी एंटीरियर पार्ट से पोस्टीरियर पार्ट में इसमें ब्लड फ्लो हो रहा है, ठीक है, ऐसे रक्त इसके अंदर जा रहा है, ठीक है। तो ये हो गई मेन दो रुधिर वाहिनियाँ, वो कौन कौन सी है, पृष्ठ वाहिनी और अधर वाहिनी। इनके अलावा भी छोटे छोटे रुधिर वाहिनियाँ पाई जाती है जिनके बारे में हम जानते हैं। दूसरी इनमें जो मुख्य रुधिर वाहिनी है जिसका नाम होता है पार्श्व ग्रसिकीय वाहिनी। पार्श्व का मतलब साइड, ठीक है, साइड, लेटरल साइड के अंदर, किसके, ग्रसिका के साइड में पाए जाने वाली वाहिनी, लेटरल ओसोफेजियल वेसल। जो ओसोफेगस होती है उनके दोनों साइड में पाई जा रही है। जैसे फॉर एग्जांपल मैं इसको ओसोफेगस मान लेता हूँ, मेरी उंगलियाँ हैं ये इसके दोनों तरफ ऐसे व्यवस्थित हो गई दोनों तरफ, तो इस तरह ये पाई जाती है, ठीक है। तो ये कहाँ पाई जाएगी, ये पाई जाती है किनके चारों चारों ओर, चारों ओर नहीं सॉरी दोनों ओर, किनके, ग्रसिका के दोनों ओर पाई जाएगी। और ये केवल चौदहवें कप जो खंड है वहाँ तक ही होती है। देखो मैंने यहाँ डायग्राम में दिखाया कहाँ पर है ये वाली, ये जो रुधिर वाहिनी आपको दिख रही है ये इस तरह जा रही है, ये ये रुधिर वाहिनी कहाँ तक फैली हुई है, ये केवल चौदहवें तक, तेरहवें तक ही फैली हुई है, तेरहवें तक ही है, चौदहवें तक नहीं है। चौदहवें में तो ये अलग भागों में चेंज हो जाएगी, तो तेरहवें तक फैली हुई है। और इसमें भी कपाट पाए जाते हैं, केवल तीन ही कपाट होते हैं इसमें, ठीक है। अब मैंने कहा कि ये तेरहवें तक ही फैली हुई है, उसके बाद में उसके बाद में चौदहवें से इसका नाम चेंज हो जाता है, ये एक भाग में जुड़ जाती है। जैसे मैंने कहा कि देखो ये रुधिर वाहिनी है, दो, एक ये एक ये, और अगर मैं अपना जो मार्कर है इसको मान लूँ ग्रसिका, तो ये उसके दोनों ओर ऐसे पाई जा रही है। अब ये दोनों उंगलियाँ यहाँ पर जुड़ रही है, इस पार्ट में जुड़ रही है, तो वैसे ही आगे जुड़कर ये एक रुधिर वाहिनी बना लेती है, इसका नाम होता है अधः तंत्रिकीय वाहिनी, ठीक है। तंत्रिका वाहिनी होता है, ये कहाँ पाई जाती है, इनमें यहाँ पर पाया जाता है तंत्रिका रज्जु, तंत्रिका रज्जु भी न्यूरल कॉर्ड पाया जाता है, उसके पास में ये पाई जाती है तंत्रिका रज्जु के पास में। उसका नाम क्या है, सब न्यूरल वेसल्स है, आधा तंत्रिकी वाहिनी है, और ये चौदहवें से लेकर लास्ट तक फैली हुई रहेगी, ठीक है। और एक और रुधिर वाहिनी है जिसका नाम है संदाही वाहिका, ठीक है। अब ये क्या करती है, ये कनेक्ट करने का काम कर रही है, जोड़ने का काम कर रही है, किसको किसके साथ में। ये हमारे पास ऊपर की साइड में कौन सी है, ये ये है डोर्सल, सॉरी डोर्सल पृष्ठ वाहिनी है। इस पृष्ठ वाहिनी को नीचे अपने साइड में देखो, ये ब्लू से जो मैंने दिखाया है, ये ब्लू वाली कौन सी है? अधर वाहिनी। तो ये है हमारे पास अधर वाहिनी, वेंट्रल वाली, ठीक है। और नीचे ये साइड में है कौन सी? अधर तंत्रिका सब न्यूरल। तो इन तीनों को आपस में जोड़ने का कार्य कर रही है। संदाही वाहिका क्या करेगी? पृष्ठ वाहिनी, अधर वाहिनी, अधर तंत्रिकीय वाहिनी, इन तीनों को आपस में जोड़ेगी। ये कॉमिशुरल वेसल्स है, ये डोर्सल जो वेसल है, वेंट्रल वेसल्स है ये वाली, और सब न्यूरल वेसल्स है, इन आप इनको आपस में जोड़ने का काम करती है। कौन सी? संदाही वाहिका, ठीक है, कॉमिशुरल वेसल्स। सेकंड आ जाते हैं हम इनके अंदर रुधिर ग्रंथियाँ। रुधिर ग्रंथियाँ देखो मैंने डॉट डॉट दिखाया है, वैसे इसमें डायग्राम में रिप्रेजेंट नहीं किया होता, लेकिन फिर भी आपको याद हो जाए इस वजह से मैं दिखा रहा हूँ कि चौथे, पांचवें और छठे खंड में, चौथे, पांचवें और छठे खंड में पाई जाती है क्या? रुधिर वाहिनियाँ, ब्लड ग्लैंड्स। अब जो रुधिर वाहिनियाँ उनका काम क्या है? ये रक्त कोशिकाएं बनाती है, रक्त कोशिकाएं उनको बनाने का काम करती है, ब्लड सेल्स है उनको बनाने का काम करती है। लेकिन इनमें कोई आरबीसी नहीं पाई जाती, ठीक है, इनमें आरबीसी का अभाव होता है। इसका मतलब डब्ल्यूबीसी केवल पाए जाते हैं जो भक्षकाणु प्रकृति होती है, फेगोसाइट होती है, यानी किसी भी बैक्टीरिया, वायरस आदि को खाने का काम करेगी, मारने का काम करेगी। मतलब इनके जो रक्त है उसके प्लाज्मा में, प्लाज्मा के अंदर घुली हुई अवस्था में डिजोल्व होता है कौन? हीमोग्लोबिन। इनके प्लाज्मा में हीमोग्लोबिन है, ये घुला हुआ रहता है, ठीक है। जो इनमें श्वसन वर्णक है, रेस्पिरेटरी पिगमेंट होता है। इसका मतलब क्या हुआ? ऑक्सीजन से जुड़ेगा और ऑक्सीजन को शरीर के जिस अंग पर भी पहुंचाना होता है वहां तक पहुंचाने का काम करेगा हीमोग्लोबिन। तो ये हो गया इनमें रुधिर वाहिनियाँ कहाँ, रुधिर ग्रंथियाँ, सॉरी ब्लड ग्लैंड्स कहाँ पर है? फोर्थ में है, फिफ्थ में और सिक्स्थ सेगमेंट में है, इन तीनों के अंदर है। नेक्स्ट आ जाते हैं हम हृदय। इनमें जो हृदय होता है वो कहाँ कहाँ पाया जाता है? देखिए डायग्राम में आपको दिख रहा है सेवन्थ में, ठीक है, एक है नाइन्थ में और हमारे पास है ट्वेल्थ में और थर्टीन्थ में। इन चार हिस्सों में पाया जाता है हृदय। यानी इसमें कितने हो गया? चार जोड़ी हृदय पाया जाता है। अब इनमें दो हृदय उनको तो हम कहेंगे पार्श्व हृदय, ठीक है, रेड लेटरल हार्ट। ये कहाँ पाए जाएंगे? सेवन्थ में और नाइन्थ में, और तेरहवें में और बारहवें में वो कौन से पार्श्व ग्रसिका हृदय है, लेटरल ओसोफेजियल हार्ट है, ठीक है। अब ये क्या काम करते हैं? देखो इस तरह होता है, इनकी स्ट्रक्चर ऐसे होती है, ये हृदय है, ऐसे स्ट्रक्चर है इनकी, अब ये जो मैंने दिखाई है ये है हमारी पृष्ठवाहिनी, डोर्सल वेसल्स है। जो नीचे मैंने गोला दिखाया है ये वाला, ठीक है, ये है वेंट्रल वेसल्स यानी अधर वाहिनी, और इनके बीच में यहाँ पर पाया जाता है, ये है हृदय का भाग, ठीक है, और उनमें पाए जाते हैं कपाट जो रक्त के उल्टे प्रवाह को रोकेंगे। अब देखो इसमें हृदय का जैसे ये नाम जो हम बोल रहे हैं हृदय, बस इन दोनों को कनेक्ट करने का काम कर रहे हैं, या ज़्यादा पंप करने का काम नहीं करता। जैसे हमारा हृदय पंप करता है रक्त को, तो रक्त को पंप करने का मेन जो काम करता है इसमें थोड़ा बहुत इनका है इन्वॉल्वमेंट, लेकिन ज़्यादा काम किनका है, ये वाले पार्ट का, इसका, यानी इसका नाम क्या है, पृष्ठवाहिनी डोर्सल वेसल्स का है। ये संकुचनशील होती है, इसका मतलब जो हृदय स्पंदन होता है इसे पंप करना रक्त को, वो मेन काम किसके द्वारा होता है, पृष्ठवाहिनी के ही द्वारा होता है इनमें, ठीक है, ओके। इनके अलावा आपको याद रखना है कि इनमें पाया जाता है अग्रपाश, ठीक है, और ये अग्रपाश कहाँ कहाँ पर होते हैं, ये होते हैं ग्यारहवें में और दसवें के अंदर, यानी दसवें और ग्यारहवें खंड के अंदर पाया जाता है क्या, अग्रपाश। अब ये काम क्या करता है, अग्रपाश क्या काम करेंगे कि यहाँ पर देखिए मैंने ये जो ब्लैक में दिखाया हुआ है ये वाली वाहिनी, इसका नाम क्या है, इसका नाम है पार्श्वग्रसिकीय वाहिनी। इस वाहिनी को जोड़ेंगे, ठीक है, किसके साथ में जोड़ेंगे कि देखो यहाँ पर स्टार्ट, देखो यहाँ पर छोटी सी वाहिनी मैंने दिखाई है ये वाली, ठीक है, कहाँ से स्टार्ट हो रही है, दस से लेकर तेरहवें खंड तक, ये इस तरह नौवें से स्टार्ट हो गई है, नौवें में भी है ये, नौवें से लेकर तेरहवें खंड के बीच में। तो इसका नाम क्या है इस वाहिनी का, इसका नाम होता है सुप्रा ग्रसिकीय वाहिनी, सुप्रा ओसोफेजियल वेसल, ठीक है। इन दोनों को आपस में जोड़ने का कार्य करते हैं कौन, अग्रपाश एंटेरियर लूप। इसमें रक्त का प्रवाह जो होता है ये ऊपर की ओर होता है, लेकिन जो हमने हृदय पढ़ा था उनमें कैसा होता है, ऊपर से नीचे की ओर इस तरह हो रहा है, ठीक है, यानी हम बोलेंगे इनके पृष्ठ भाग से अधर भाग की ओर होता है, और इनमें कहाँ हो रहा है, इनमें हो रहा है अधर भाग से पृष्ठ भाग की ओर, ऐसे ऊपर की ओर इनमें प्रवाह होता है, ठीक है। ये हो गया हमारे पास इनके हृदय और अग्रपाश के बारे में। और अब आपको एक चीज़ और याद रखना है कि इनमें लसिका ग्रंथियां भी पाई जाती है, लसिका ग्रंथियां, लिम्फेटिक ग्लैंड्स या लिम्फ ग्लैंड्स भी बोल सकते हो। और ये लिम्फेटिक ग्लैंड्स कहाँ होती है, ये इनके छब्बीसवें खंड से लेकर लास्ट तक फैली हुई रहती है। जैसे हम इस तरह बनाते हैं, ठीक है, ये केंचुआ हम बना रहे हैं, तो ये जैसे छब्बीसवां हो गया, सत्ताईसवां हो गया, अट्ठाईसवां ऐसे चल रहा है, तो इनमें इस तरह एक एक जोड़ी पाई जाती है लसिका ग्रंथियाँ। तो ये हो गया हमारे पास जो केंचुआ है उसका परिसंचरण तंत्र। आशा करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छा लगा।